Hello everyone, welcome to A A online solution. कैसे हैं आपका स्वागत आप सभी को इस चैनल पे। तो आज आपके सामने लाया हूँ राजनीतिक विज्ञान यानी कि Political science का important Subjective question, और ये क्लास टेंथ 2021 एग्जाम के लिए एकदम फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। और आपको एक बात और बता दूँ, जो आपका सेंटअप एग्जाम हुआ था बी एस ई बी में, जो सेंटअप एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसमें सारा प्रश्न आया हुआ है और सभी के सभी दो नंबर वाला सवाल है, जिसमें छः सवाल हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप किसी भी स्टेट से हो, कोई मतलब नहीं है, लेसन वही है, लेसन का नाम हर स्टेट में सेम होता है, लेसन वही पढ़ना होता है, इसलिए क्वेश्चन जरूर है कि क्वेश्चन आप उसको याद कर लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। ओके, तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए, और अगर इन सभी क्वेश्चन में अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, जितना याद है मुझे कमेंट करना, ठीक है, और नहीं याद है तो उसको याद कर लीजिए। सबसे पहला सवाल यही था, सांप्रदायिकता क्या है? सांप्रदायिकता क्या है, जिसको बोलते हैं फिरका परस्ती, है ना, सुने होंगे फिरका परस्ती, सांप्रदायिकता। जब हम कहते हैं कि धर्म की समुदाय का निर्माण करती है, धर्म ही समुदाय का निर्माण करती है, तो सांप्रदायिक राजनीति का जन्म होता है। फिरका परस्ती नाम सुने होंगे, फिरका परस्ती मतलब फिरका का मतलब एक समुदाय, एक समाज के रूप में, और समाज का निर्माण कौन करता है? बोला कि धर्म है, धर्म ही समाज का निर्माण करता है। जब अगर हम कहते हैं कि धर्म है जो समाज का निर्माण करता है, समुदाय का निर्माण करती है, तो इससे क्या होता है? सांप्रदायिक राजनीतिक जन्म होता है, सांप्रदायिक राजनीति का जन्म होता है। और इस अवधारणा पर आधारित सोच ही सांप्रदायिकता है। यानी कि जब आप सोच लेते हो कि जिस धर्म में जो पैदा हुआ उसका वही समाज है, तो ये सांप्रदायिक का जन्म हो गया। और ये सोच रखने वाले जो व्यक्ति है, सोच ही सांप्रदायिकता है। इस अवधारणा पर आधारित सोच, जो सोच है उस सोच को बोलेंगे सांप्रदायिकता। क्या बोलेंगे? सांप्रदायिकता बोलेंगे उस सोच को। इसके अनुसार एक धर्म विशेष में आस्था रखने वाले एक ही समुदाय के होते हैं और उनके मौलिक तथा महत्वपूर्ण हित एक जैसे होते हैं। मतलब कि एक धर्म की कोई एक धर्म लीजिए, उस धर्म में जो विशेष आस्था रख रहे हैं, है ना, उसका एक समुदाय होता है, एक समाज होता है कि मेरा इस धर्म से रिलेटेड है, मेरा इस धर्म से संबंध है, तो उस धर्म के उसका एक समुदाय बना होता है और उसमें जो मौलिक और महत्वपूर्ण हित है वो सबका एक जैसा होता है। यानी कि किसी भी धर्म को ले लीजिए, जो नियम और कानून बताया गया धर्म में, उस सभी, उस धर्म के सभी लोगों पे वो कानून लागू होता है, है ना। तो और उस धर्म में जितने सारे लोग हैं उसको फॉलो करना माँगता है। तो अगर आपके मन में कभी भी यही सवाल आ रहा कि जब हम सोच लेते हैं कि धर्म ही जो है समुदाय का निर्माण करता है, धर्म जो है समुदाय का निर्माण करती है, तो उस सोच को उसको बोलते हैं मतलब सांप्रदायिक राजनीतिक का जन्म, एक राजनीतिक का जन्म देता है। जैसे ही सोचे तो एक राजनीतिक का जन्म हो गया। और इस अवधारणा पर जो आधारित सोच है, है ना, सांप्रदायिक राजनीति पर जो सोच है कि हमको इसी धर्म, अपने धर्म को विकास करना, अपने धर्म को लेकर चलना है, तो ये जो सोच होता है उसको बोलते हैं सांप्रदायिकता, फिरका परस्ती बोलते हैं ना, फिरका परस्ती काम चला, मतलब कि अपने धर्म की बात कर रहा, दूसरा धर्म की बात नहीं कर रहा, अपने धर्म को फायदा पहुंचा रहा, दूसरा धर्म को फायदा नहीं बल्कि नुकसान पहुंचा रहा। तो ऐसे सोच को बोलते क्या, सांप्रदायिकता। याद हो जाएगा, सांप्रदायिकता मतलब फिरका परस्ती, याद रखें, फिरका परस्ती नाम सुने होंगे बहुत अच्छे तरीके से। इसके अनुसार बोला कि अनुसार एक धर्म में जो विशेष आस्था रखने वाले जो लोग हैं उसी समुदाय के होते हैं और उनका जो मौलिक कर्तव्य हो, मौलिक अधिकार हो, मौलिक तथा महत्वपूर्ण जो हित है, सबका एक जैसे, उस धर्म के जितने सारे लोग हैं वो एक ही जैसे उसका महत्व और मौलिक मिले होते हैं। ठीक है, अगला सवाल है कि राजनीतिक पंचायती राज क्या है। ये भी सवाल था कि पंचायती राज क्या है। अब देखिए, पंचायती राज प्रणाली ग्रामीण क्षेत्रों के लिए त्रिस्तरीय स्थानीय संस्थाओं का नाम है। यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में, गांव वाले इलाकों में तीन स्तर पर एक संस्था बनी हुई है, तीन स्तर पर एक संस्था बनी हुई, इस संस्था को, इस पर, प्रणाली जो है उस प्रणाली को बोला गया पंचायती राज। समझ में आ रहा ना? यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों को चलाने के लिए ना तीन स्तर का निर्माण किया गया, तीन स्तर को बनाया गया है और उस तीन स्तर को बोलते हैं पंचायती राज। जैसे ग्रामीण स्तर पर ग्राम पंचायत होता है, प्रखंड होता है और पंचायत समिति होता है, तीन हो गया है ना। तथा ग्रामीण स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर क्या होता है पंचायत समिति है, और जिला पर क्या होता है जिला परिषद। तो आप देखोगे मतलब जैसे ग्राम को चलाना है तो ग्राम को चलाने के लिए ग्राम पंचायत होता है, है ना, ओके, जिसको मुखिया बोलते हैं, ग्राम पंचायत मुखिया। प्रखंड यानी कि ब्लॉक, ब्लॉक पे होता है एक पंचायत समिति होता है, एक प्रखंड लेवल पे होता है, ठीक है। और जिला पे जो होता है जिला परिषद होता है। तो आप किसी भी यहाँ से रिलेटेड रखते हो, जैसे कोई बंदा ग्रामीण से तो ग्राम पंचायत को जानते हो, ग्राम पंचायत कौन है आपका, है ना। कोई प्रखंड से है तो उस प्रखंड का पंचायत समिति कौन है, ये होता है। अगर कोई जिला से है तो जिला परिषद कौन है। ये तीन स्तर पे बनाया गया पंचायत को, इसको बोला जाता है पंचायती राज। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए, स्पेशली ये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बनाया गया है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो चलाने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों को ग्रामीण गांव स्तर पे जो होता है वो पहले नीचे क्या होगा, ग्राम, मान लीजिए गांव है, है ना, यहाँ गांव है तो यहाँ पे रहेगा ग्राम पंचायत रहेगा। इससे बड़ा आगे क्या ब्लॉक, गांव, ब्लॉक के अंदर बहुत सारा गांव आएगा, तो गांव के ऊपर हो गया ब्लॉक, तो ब्लॉक पे कौन रहेगा, पंचायत समिति रहेगा। अब ब्लॉक के ऊपर हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट, जिला हो गया, तो जिला पे जिला परिषद रहेगा। तो ये गाँव को चलाने के लिए तीन स्तर बनाया गया है ना, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। पंचायत याद रखेंगे, ग्राम स्तर, ग्रामीण स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद। इससे सत्ता का प्रयास भी, इससे सत्ता विकेंद्रीकरण का प्रयास भी कहता है, सत्ता को बढ़ावा मिलता है, सत्ता का विकेंद्रीकरण का प्रयास भी कहते हैं। सूचना के अधिकार आंदोलन के मुख्य उद्देश्य क्या है, है ना। तो ये तो सिंपल सा था। सूचना के अधिकार आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था सरकारी दस्तावेजों की प्रतिलिपि की प्राप्ति था, है ना। सूचना के अधिकार आंदोलन का मुख्य उद्देश्य सरकारी दस्तावेजों प्रतिलिपि की प्राप्ति, यानी कि सूचना अधिकार आप जानते हैं R T I, R T I, आप चाहो तो इसको बढ़ा सकते हो आर टी आई. सूचना का अधिकार का मतलब ये हुआ है कि उस एक आंदोलन टाइप का है, सूचना का अधिकार आंदोलन एक आंदोलन है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि सरकारी दस्तावेज जो है ना उसको प्राप्त करें। यानी कि जैसे कि आपको एग्जाम दिए हो, ठीक है, एग्जाम दिए हो और एग्जाम सौ नंबर का एग्जाम है, ठीक है, और आपको आया पचास नंबर और आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो कि सौ में मेरा नब्बे नंबर आएगा तो आएगा, नहीं कैसे आएगा, तो आप ऐसे में करोगे आर टी आई. क्या करोगे? आर टी आई करोगे, ताकि जो मैं लिखा हूँ, जो पेपर जमा किया हूँ, जो सरकार के पास चली गई है, उस पेपर को हमको फिर से प्राप्त करके फिर से चेक करवाना है। किसी भी मामला में, किसी भी मामला, बहुत सारा आर टी आई ये सबसे पहले है ना राजस्थान में लागू होता है दो हज़ार पाँच में, सूचना का अधिकार अधिनियम, ठीक है, दो हज़ार पाँच में ये लागू किया गया है, ठीक है। तो याद रखिए, यानी कि अपना अधिकार मान सकते हैं, अपना अधिकार के लिए जो है सरकार से दस्तावेज प्राप्त कर सकते हैं कि ये मैं ये कि मेरा ये सही है, मुझे दस्तावेज दिया जाए, तो सूचना का अधिकार आप आर टी आई कर सकते हो। राइट टू इन्फॉर्मेशन बोलते हैं आर टी आई का फुल फॉर्म, ठीक है। अगला सवाल देखो, नगर निगम के प्रमुख कार्य, ठीक है। तो देखो चार यहाँ पे पॉइंट दिया, because दो नंबर का सवाल था तो चार पॉइंट काफ़ी दो नंबर में है ना। नगर क्षेत्र की नालियाँ, पेशाब खाना, शौचालय आदि निर्माण करना, उनकी देखभाल करना, किसका काम है? नगर पंच, नगर निगम के कार्य है। दूसरा है नगरीय क्षेत्र में कूड़ा गंदगी की सफाई, जो नगर में कूड़ा हो, गंदगी हो, इन सभी को क्या करना है? सफाई करवाना है। हालांकि कर्म उसके अंदर लेबर मजदूर बहुत सारा होता है, तो ये करवाता है, मतलब काम है उसी का, लेकिन उसके नीचे काम करने वाले बहुत सारे मजदूर हैं। स्वच्छ पेयजल का प्रबंध करना, कहीं पे स्वच्छ पेयजल नहीं तो उसको प्रबंध करवाना, इंतजाम करवा देना। गलियों गलियों, पोलों, उद्यानों की सफाई का निर्माण करना, है ना। तो इतना सारा काम है, आप आंख उठा करके देखें, अगर नगर निगम इतने सारे कार्य को एकदम ईमानदारी पूर्वक अगर करे तो फिर तो कोई भी कहीं के जगह कोई गंदगी तो दिखेगा नहीं। लेकिन आप देख रहे हैं कि नगर निगम का कितना अच्छा काम हो रहा, क्या काम कर रहे हैं, क्या काम नहीं कर रहे हैं। आप इन्हीं से अनुमान लगा सकते हैं कि हमारे में, हमारे एरिया में जो नगर निगम है, क्या वो इन सभी काम को कर रहे हैं सही सुचारू ढंग से, है ना, सुचारू ढंग से सही कर रहे हैं। न, अगर पेशाब खाना निर्माण हो रहा तो ये मतलब दो नंबर ईटा वटा करके निर्माण कर दिया, है ना, मतलब सही से कोई मटेरियल सही से नहीं है। शौचालय बना तो वैसे ही बना कि छः महीने में शौचालय खत्म, है ना, नाली बना तो उसी तरह से पानी, पानी पूरा जाम। तो इस तरह कार्य अगर करता है ईमानदारी पूर्वक तो सोचो फिर हमारा देश, हम पहले छोटा से देश तो दूर की बात, पहले अपना गांव, फिर अपना शहर, फिर अपना पंच, मतलब आगे बढ़ते बढ़ते देश पूरा स्वच्छ हो सकता है। तो यहाँ एकदम निचली स्तर से उठा लेना। तो अगर कहीं पे पेयजल नहीं तो पेयजल का इंतजाम करना, कूड़ा करकट को साफ करवाना, है ना। नगर निगम में देखे होंगे कि मार्केट में कूड़ा करकट जमा हो गया तो ट्रैक्टर आया और उठा के ले चल गए। ये सब किसके अंदर का काम होता है? नगर निगम का काम होता है। तो अगर ये ईमानदारी से काम होता है तो बहुत सफाई रहता है, और नहीं होगा तो फिर बहुत गंदगी होगा, ठीक है। अगला सवाल देखो, राजनीतिक दलों का कार्य बताने, कार्य का वर्णन करें, तो यह तो लॉन्ग यहाँ पे बता दिया हूँ।
पहले राजनीतिक दल, किसी भी लोकतंत्र में राजनीतिक दल का अनिवार्य है। कोई भी लोकतंत्र होता है, देश होता है, कोई भी लोक-, लोकतंत्र देश है, ठीक है, वहाँ राजनीतिक दल होना जरूरी है। जैसे कि भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, आ, बहुत सारे देश हैं जहाँ लोकतंत्र है, तो लोकतंत्र है तो राजनीतिक दल होना जरूरी है, राजनीतिक पार्टी होना अनिवार्य है। लोकतांत्रिक देशों में राजनीतिक दल जीवन के एक अंग बन चुके हैं। हाँ, एकदम जीवन नहीं रहेगा राजनीतिक दल तो फिर आगे चल नहीं पाएगा, पा-, पाएगा, है ना। मतलब नया नया कानून, जो कानून को फॉलो नहीं कर रहा उसको कौन ये करेगा, मतलब राजनीतिक दल जो है रहना बहुत जरूरी है, एक अंग बन गया है, इसलिए उन्हें लोकतंत्र का प्राण भी कहते हैं। सवाल आता है इम्तिहान में कि लोकतंत्र का प्राण किसे कहा था, तो राजनीतिक दल को कहा था, याद कर लीजिए, ठीक है। इसीलिए उसको लोकतंत्र का प्राण, लोकतंत्र का जान, लोकतंत्र का धड़कन, लोकतंत्र का दिल, जो भी बोलो, प्राण, वायु, ऑक्सीजन है लोकतंत्र का, है ना। कौन? राजनीतिक दल। लोकतांत्रिक शासन, शासन प्रणाली में राजनीतिक दलों को निम्नलिखित कार्य, देखो यहाँ पे क्या है, नीतियाँ एवं कार्यक्रम तैयार करना, मतलब कानून वगैरह बनाना, है ना, शासन का संचालन करना, चुनाव का संचालन करना, ये भी कौन, ये सब राजनीतिक दल के ही से बढ़ करते हैं। मेन वही है, जब राजनीतिक दल ही नहीं रहेगा तो चुनाव किसका होगा, है ना। लोकमत का निर्माण करना, सरकार एवं जनता के बीच मध्यस्थ कार्य करना, मतलब सरकार अब जनता के बीच मतलब एक कड़ी के रूप में काम करना। कौन करता काम? राजनीतिक दल ही तो करता है, राजनीतिक दल ही तो होता है जो सरकार और जनता के बीच एक कार्य करता है। राजनीतिक प्रशिक्षण करना, है ना, गैर राजनीतिक कार्य, गैर राजनीतिक काम करना, जो राजनीतिक काम नहीं उसके अलावा भी काम करना। और आखिरी सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि गठबंधन सरकार का क्या अर्थ है। जान रहे हैं गठबंधन सरकार तो पूरा वायरल होया हुआ, गठबंधन गठबंधन, है ना, यहाँ से ये गठबंधन, वहाँ से वो गठबंधन हो गया, यहाँ छोड़ के चल गया, दल बदलू बहुत हो रहा, दल दल बदल कानून, विधायक लोग, सांसद लोग ऐसे करते रहते हैं। तो बोलता है गठबंधन सरकार का क्या अर्थ है। गठबंधन सरकार मैं यूँ ही मतलब ठेठ भाषा में समझा दूँ कि अगर मतलब एक कोई सरकार बनाने के लिए बहुत से पार्टियाँ जब मिल जाती है तो बोलते उस सरकार जो बनती है उसको बोलते हैं गठबंधन सरकार। जैसे कि बिहार में देख लो, है ना, बिहार में आरजेडी हो गया, सॉरी जेडीयू हो गया, कांग्रेस हो गया, और जो बहुत सारा हो गया। जैसे कि बीजेपी में देख लो, नीतीश कुमार की पार्टी, मोदी की पार्टी, है ना, चिराग पासवान की पार्टी, ये सब सब पार्टी जो मिल गया है तो उसको बोलते हैं गठबंधन सरकार। क्या मतलब बहुत सारा सर, बहुत सारा राजनीतिक पार्टी एक जगह मिल गया और मिलने के बाद सरकार जो बनाया उस सरकार का नाम है गठबंधन। शायद ये देखो यहाँ पे क्या लिखता है, गठबंधन सरकार एक संसदीय सरकार की बैठक होती है। मतलब मैं तो यूँ ही आम फहम लफ्ज में बता दिया हूँ जो समझने के लिए, लेकिन एग्जाम में आएगा तो थोड़ा सा सजा के लिखनी है तब तो लगेगा हाँ कुछ जान रहा। बोलना अलग है, लिखना अलग है। आप तो बोल लोगे धड़ाधड़ धड़ाधड़, लेकिन जब लिखने की बारी आएगा ना तो आपको ध्यान से लिखना है, कहाँ पे हर सही, कहाँ पे दीर्घ, कहाँ पे पूर्ण विराम, कहाँ पे कॉमा, कहाँ पे क्या लिखना है आपको सोच, कहाँ पे आप, कहाँ पे तुम, ये सब बोल तो लेंगे लेकिन लिखने में बहुत ध्यान देते हैं, है ना।
गठबंधन सरकार एक संसदीय सरकार की कैबिनेट होती है जिसमें कई राजनीतिक दल हो, सहयोग होता है। वही मैं बोल रहा हूँ, एक, एक संसदीय सरकार की कैबिनेट होती है। संसदीय मतलब संसद में बैठती है, जो ग-, जिसका गठबंधन सरकार होता है ना, वो सरकार जो गठबंधन बनती है उसका सरकार संसदीय सरकार है और वो कैबिनेट में होती है। और इसमें क्या होती है, अनेक सारे राजनीतिक दल होते हैं, सहयोग होता है, जिससे गठबंधन के भीतर किसी भी एक दल का प्रभुत्व कम रहता है। मतलब कोई भी, जिससे गठबंधन के भीतर किसी भी एक दल का प्रभुत्व जो है कम रहता है, किसी भी दल का जो है मतलब ये नहीं रहता कि हम ज़्यादा हैं या हम कम हैं। मतलब अगर एक मान लीजिए किसी के पास सौ सीट है, मान लीजिए कि दो एक सौ पाँच सीट में जीतना हारना, ठीक है, और एक बंदा आ गया सौ सीट वाला, एक सरकार ले लिया, एक राजनीतिक पार्टी सौ सीट ले लिया, और एक बंदा है किसी का पाँच सीट, अब ये दोनों गठबंधन कर लिया, तो इसके पास ये भी, इसके पास भी अधिकार है, ये भी अधिकार है, तो ये जो है ना, ये जो है ये सोचे इसके सहारे पे भी चल सकता है। ये बोलेगा यार हम हटा हट जाएंगे तो सरकार गिर जाएगी, मतलब मन बढ़त, मन बढ़त वाला काम, मतलब मन बढ़त हो गया ऐसे। इस व्यवस्था का आम कारण यह है, यह है, यह दिया जाता है कि कोई दल अपने बलबूते संसद में बहुमत प्राप्त नहीं कर सकता। मतलब इसका मतलब ये हुआ, इस गठबंधन सरकार का मतलब ये हो गया कि कोई दल अपने बलबूते पर बहुमत प्राप्त नहीं कर सकता। तो बहुमत प्राप्त करने के लिए गठबंधन सरकार बनाती है। अगर कोई सरकार है जो बिना बहु बिना गठबंधन किए आ, सरकार बना लेती है, जैसे कि आपको पता है दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में देख लो लोकसभा का चुनाव हुआ था, कोई गठबंधन नहीं है ना, बीजेपी की सरकार पूरी बनी, बहुमत लाया है, है ना। 2014 में भी जो हुआ था, सोलहवीं लोकसभा चुनाव हुआ था, तो इसमें भी पूरा तरीके से उसको पूरा पूरा मतलब अपना बहुमत लाया था। लेकिन जैसे बिहार में देखेंगे 2015 में जो इलेक्शन हुआ था बिहार में, तो गठबंधन सरकार से बना था। अब अभी भी देख लो 2019 में जो बिहार में चुनाव हुआ है तो इसमें भी गठबंधन मिल के सरकार बना है, है ना। तो इस गठबंधन सरकार अगर नहीं होता तो कोई किसी की हिम्मत नहीं था कि बहुमत प्राप्त करता, लेकिन एक है अलग से जो बहुमत ला रहा, तो थोड़ा सा इसमें आगे पीछे आगे पीछे मतलब होता है। तो गठबंधन सरकार समझ में आ गया अच्छी तरीके से, जो भी मैं सवाल समझाया हूँ आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि इस सवाल को आप अपने कॉपी पर नोट कर लेंगे, और नहीं है तो अगर याद है तो अच्छी बात है, और नहीं याद है तो नोट तो कर ही लीजिए, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है। ओके, जब दो नंबर सवाल आपसे याद नहीं होगा तो दस नंबर पाँच नंबर वाला सवाल कहाँ से याद होगा। अभी पाँच नंबर वाला लॉन्ग लॉन्ग सवाल आपको बताना है। ओके, अच्छी लगी वीडियो, समझ में आए लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, फेसबुक इंस्टाग्राम टेलीग्राम जहाँ जहाँ है फैला दो अपने दोस्तों के पास। Okay, bye, that's all, thank you everyone, have a nice day. Okay.